Congress से अलग हो चुके गुलाम नबी आज़ाद। गुलाम नबी आज़ाद वही हैं जो राहुल गांधी के बारे में गलत विवादित बयान देते हुए नजर आते हैं। राहुल गांधी पर टिप्पणी करते हैं कि उनकी वजह से ही उन्होंने कांग्रेस छोड़ी। राहुल को कहीं ना कहीं जिम्मेदार ठहराते हैं कि उन्होंने कांग्रेस जिस वजह से छोड़ी और इतना लंबा सफ़र जो उन्होंने एक झटके में यहाँ पर तोड़ दिया, वो सिर्फ और सिर्फ राहुल गांधी की वजह से। अब ऐसे में फिर से यहाँ पर कांग्रेस पर निशाना साधते हुए गुलाम नबी आज़ाद दिखाई दे रहे हैं। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। आपको बता दें कि नए संसद भवन उद्घाटन को लेकर राहुल गांधी ने सबसे पहले निशाना प्रधानमंत्री Narendra Modi पर साधा। उन्होंने कहा कि यहाँ पर उद्घाटन राष्ट्रपति द्वारा होना चाहिए। अगर राष्ट्रपति द्वारा नहीं उद्घाटन किया जा रहा है तो सरासर यहाँ पर प्रधानमंत्री Narendra Modi और पूरी भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर अपमान कर रही है, यहाँ पर राष्ट्रपति को नीचा दिखाने की कोशिश कर रही है, यहाँ पर समुदाय के नाम पर फिर से टारगेट किया जा रहा है। प्रधानमंत्री Narendra Modi को इसलिए आगे किया जा रहा है कि ताकि वो यहाँ पर राष्ट्रपति की बजाय खुद यहाँ पर उद्घाटन करते हुए नजर आएं। ऐसे में अब गुलाम नबी आज़ाद फिर से हमलावर साबित हो रहे हैं। गुलाम नबी आज़ाद यहाँ पर जिस तरीके के बयान पेश कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं दिखाई दे रहे हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हुए नजर आएंगे। अब ऐसे में उन्होंने ये बयान जाहिर किया है कि अगर वो यहाँ दिल्ली में मौजूद होते तो नए संसद भवन के उद्घाटन समारोह में ज़रूर जाते और यहाँ पर तमाम विपक्ष पार्टियों को तो इसका स्वागत करना चाहिए कि हमारे देश में एक नई संसद मिल रही है, हमें यहाँ पर एक नई संसद मिलती हुई नज़र आ रही है जो बहुत ही महत्वपूर्ण रखती है। लेकिन यहाँ पर विपक्ष किस तरीके से हमलावर साबित हो रही है, मैं इसका सरासर विरोध करता हूँ। सरासर विरोध करता हूँ राहुल गांधी का, सरासर विरोध करता हूँ कांग्रेस पार्टी का और उनके दिए गए बयान का। और यहाँ पर राष्ट्रपति को इस तरीके से आगे करना एक तरीके से एक गलत सोच पर कांग्रेस चलती हुई नजर आ रही है। ऐसे यहाँ पर गुलाम नबी आज़ाद का कहना है। लेकिन क्या वाकई यहाँ पर जो तमाम विपक्ष पार्टियाँ कांग्रेस की तरह राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को आगे करती हुई नजर आ रही हैं, इसमें क्या गलत है? गलत क्या है कि राष्ट्रपति होने के नाते जब अभिवादन वो संसद में जाकर करेंगे सबसे पहले, तो ऐसे में उनको न्योता तक नहीं जाना, तो ऐसे में क्या यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी सही काम करती हुई नजर आ रही है? ये साफ तौर पर बेनकाब हो चुका है कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ अपना फ़ायदा साधना जानती है और इसी में अब गुलाम नबी आज़ाद भी इसी रेस में जुड़ चुके हैं। अपना फ़ायदा साधने के लिए विपक्षी पार्टियों पर हमलावर साबित दिखाई दे रहे हैं। अब इस मुद्दे पर क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।